अलो वाईज, विल्कम बैक टू माई चैनल विग्यान सायन्स अकेडमी जहाँ पर आम लोग मेडिकल के सभी अपडेट के बारे में बात करते हैं तो गाईज अभी जो है नीट एक्जाम कब हो सकता है उसके बारे में अम लोग डिसकस करेंगे नीट का पैटन डिसकस करेंगे जो कि न्यू है और यहाँ पर बहुत सारे बच्चे एक्जाम देना चाते है प्रोडेटी स्कॉलर्शिप टेस्ट तो उसके बारे में आपको इन्फर्म कर दूगी आनेकेडमी पर 20 लाक तक आप स्कॉलर्शिप जीच सकते हैं 23rd जाने वारे से जो है यह स्टार्ट होने व आइक बुक एर एपल आइफोन आइपैड और आमेजान के वाउचर जिस सकते हैं आप एक बार शेडूल चेक करो अपना जो है स्क्रीन शॉट ले सकते हो अगर आप 11 में हो तो आपका जो एक्जाम है 10 एम को है 29 6 और 13 को आप जो है दे सकते हो 12 में हो तो शेडूल अलग है तो अपने अपने इसाब से आप दे दो फाइनल लीग फॉर दे नीट 2022 अगर आप अभी एक्जाम दे रहे हैं तो यहां पे कुछ टॉप एडुकेटर आपको गाइड करेंगे और आपका जो नीट है वो क्रैक करने में आपकी हल्प करेंगे ठीक है तो यहां पे नीट पी वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं इंफरमेशन देखेंगे पूरा का पूरा नीट के बारे में तो आज के वीडियो में बात करेंगे कि नीट 2022 कब होगा लेकिन उससे पहले बहुत सारे बच्चे को थोड़ा बहुत प्रोब्लेम है कि नीट का एक्जाम का पैटन सही से नहीं पता तो हम लोग देखते हैं कि क्या पैटन है और कैसे एक्जाम होने वाला है ठीक है तो कंडग करता है नैशनल टेस्ट एजनसी डाट इस एंटीए ओफिशल वेबशाइट है www.nta.ac.in एक्जाम लेबल जो रहता है ओल इंडिया लेबल मतलब आपका रिजन एक्जाम नहीं होगा सबी जो एक्जाम है एक साथ होगा ओल इंडिया का एक्जाम टाइप अंडर गैजवेट कोर्स के लिए एक्जाम होता है यहाँ पे मेडिकल और डेंटल कॉलिजेस में आपको एडमिशन मिल जाता है mode of examination कैसा है तो offline होगा यहाँ पे periodicity के बात करेंग तो साल में एक ही बार होता है score maximum आप कर सकते हो 720 type of question क्या है तो MSQs duration of exam कितना है तो 3 hours and marking scheme रहता है correct question को 4 marks and incorrect को minus 1 ठीक है तो I hope आपको समझा होगा आपके हम लग बात करेंगे कि exam आपका कब conduct हो सकता है 2022 ठीक है exam rates are expected to be announced by the National Test Agency in the second week of January ठीक है लेकिन time जो है बढ़ता जा रहा है second week जो है almost खतम हो गया अभी जो है third week start हो गया तो यहाँ पे expected है by the end of the gen यहाँ पे आपका आ जाएगा as per the need 2022 exam date latest news the exam is likely to conduct in the first week of the May तो जैसे के आपको पता है first week में conduct exam हमेशा ही होता है बस pandemic के बज़े से last time जो है दो साल postpone हुआ था लेकिन अभी जो है सब properly चल रहा है तो अभी जो है exam में में हो सकता है the need 2022 application form will be tentatively available first week of the FEP ठीक है तो ध्यान रखना है वीडियो को अपने friends के साथ share करना है और चैनल को subscribe करना है for need update ठीक है तो आपको जैसे ही कोई update आएगा form fill up start होगा में वीडियो बना के आपको inform करता रहूंगा ठीक है the admit card of the need 2022 will be released approximately two weeks prior the exam okay तो exam से पहले admit card आपका आजाएगा that is April में ठीक है तो guys इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो इंफर्मेटिक लगा इसे अपने friend के साथ share करो और जानल को जरूर सब्सक्राइब करो for latest update telegram group से जुढ जाओ वहाँ पे हम लोग आपको सिख आएंगे भी